बहुत टेस्टी है।
कैसे हो शाहजेब? तुम्हारी हरकतें अभी भी वैसे की वैसी हैं जैसे कॉलेज में हुआ करती थी।
मेरी हरकतों को छोड़ो, तुम्हारी हालत भी तो वैसे की वैसे है जैसे कॉलेज में हुआ करती थी, भुक्खड़ कहीं का।
अच्छा छोड़ो यार, ये बताओ और समोसा खाओगे?
<laughs> और समोसा, अगर तेरी जेब में पैसे होते तो इतनी बड़ी प्लेट में एक समोसा रख के खा रहा होता। मुझे तो तेरी हालत देख के लगता है तेरे पास इसी समोसे के पैसे भी नहीं होंगे, भुक्खड़ कहीं का।
यार शाहजेब ये कैसी बातें कर रहे हो? एक समोसा मैंने इसलिए लिया, मुझे भूख नहीं थी, मैंने सोचा रिस्क जाया ना हो।
और मुझे ये भाषण न दे, मैं तुझे बचपन से जानता हूँ और कॉलेज की कैंटीन पे भी तो तेरी यही हालत हुआ करती थी।
यार उस वक्त हालात कुछ।
अब कौन सा तू बैंक मैनेजर लग गया है, अब भी तेरे हालात वही के वही हैं, तेरी हालत से लग रहा है। चल ये उसकी प्लेट वापस कर और चल मेरे साथ, तुझे वीआईपी होटल पे लेके चलता हूँ। तेरे बाप ने भी ऐसा होटल नहीं देखा होगा। चल।
चलो ठीक है।
कॉलेज लाइफ से लेकर अब तक देख तूने अपनी जिंदगी में किया ही क्या है। वैसे का वैसे बुक्खड़ का बुक्खड़ ही रह गया है। और मुझे देख, अल्हम्दुलिल्लाह ये बाइक तेरे भाई ने खुद की ली हुई है। और पर्सनैलिटी चेक कर, ये है वो होटल। तेरा बाप तो क्या, तेरे दादे ने भी ऐसा होटल नहीं देखा होगा। और हम यहाँ पे डेली बैठकर हमारा खाना पीना होता है। चल उतर आ। ओ आ भी सही, पहली दफा देखा इतना बड़ा होटल। अस्सलाम वालेकुम उमर भाई, क्या हाल चाल है? पहचान तो गए होंगे ना इनको?
जी जी शाहजेब भाई, इनको कौन नहीं जानता।
ओ हाँ भाई, बता अब तेरे लिए क्या मंगवाएं, क्या खाएगा तू?
शाहजेब भाई आप भी कमाल करते हो, इन दाल सब्जी खाने वालों को क्या पता ऐसे होटलों पे कैसे कैसे खाने मिलते हैं।
ये बात भी आपकी सही है वैसे।
यार शाहजेब भाई, आप मुझे यहाँ खाना खिलाने लाए हो या मुझे बेइज्जत करने के लिए लाए हो?
इज्जत, आजकल के माशरे में बुक्खड़ लोगों की कोई इज्जत नहीं है।
पढ़े लिखे हो के ये कैसी जहलों वाली बात कर रहे हो?
अच्छा तो तू अब हमें सिखाएगा कि किससे कैसे बात करते हैं। उमर भाई, जितना इसको बेइज्जत किया है लगता है इसका पेट फुल हो गया है, लेकिन फिर भी ये बेहया बंदा है, कुछ ना कुछ मंगा लेते हैं। उमर भाई आप भी ना, पिज्जा तो ऑर्डर करवा दिया, अब इसे खाने का तरीका तो बताएं जरा।
आए चाचा शफकत, क्या हाल है? बैठे।
और सुनाएं, ठीक है? ये लें चाचा शफकत, पिज़्ज़ा खाएं। और सुनाएं, ड्रिंक कौन सा मंगवाऊँ आपके लिए?
ओ भाईजान, हमने सबका ठेका नहीं लिया हुआ। एक तो तुझे खाना खिला रहे हैं, ऊपर से तूने अपने मेहमान भी मंगवा लिए। समोसे के पैसे तो थे नहीं तेरी जेब में।
शहज़ेब भाई, कैसी बातें कर रहे हो आप?
सर ये कौन लोग हैं? सुबह से आपके साथ बदतमीजी कर रहे हैं और आप इनको कह भी कुछ नहीं रहे।
तुम कौन हो और इसको कैसे जानते हो?
मैं इस होटल का मैनेजर हूँ और ये इस होटल के मालिक हैं।
क्या कामरान, तुम इस होटल के मालिक हो?
जी शहज़ेब भाई, मैं इस होटल का मालिक हूँ और कभी भी इंसान को उसके कपड़ों या उसके खाने पीने से जज नहीं करना चाहिए।
कामरान भाई, मुझे माफ कर दें। I am really sorry यार, मुझे आपके साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए था।